Hello friends, welcome to my channel easy learning by Sarita. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ayodhyavivad की। इसमें हम बात करेंगे ayodhyavivad से लेकर bhumi poojan तक की। फ्रेंड्स, चार सौ बानवे सालों के लंबे ayodhya के इतिहास में मंदिर बना और टूटा, मस्जिद बनी और टूटी, लेकिन बुधवार 5 अगस्त 2020 को फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने bhumi poojan करके ayodhya में राम मंदिर बनने की राह में कदम रख दिया है। इन चार सौ बानवे सालों के इतिहास में ayodhya राम मंदिर मामले में बहुत से विवाद और बहुत सी घटनाएं घटी। तो आइए आज हम इस वीडियो में चार सौ बानवे सालों की इस लंबी कानूनी लड़ाई की कहानी को, न्याय की जीत की कहानी को, या कहें तो सबसे बड़े विवाद की सबसे बड़ी कहानी को शुरू से लेकर अंत तक सुने। अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। और साथ ही जिसने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड, चलते हैं आज की वीडियो की ओर। हिंदुओं की मान्यता है कि राम का जन्म ayodhya में हुआ था और उनके जन्म स्थान पर एक भव्य मंदिर विराजमान था, जिसे मुगल आक्रमणकारी बाबर ने तोड़कर वहां पर एक मस्जिद बना दी। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में इस स्थान को मुक्त करने एवं वहां पर एक नया मंदिर बनाने के लिए एक लंबा आंदोलन चला। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को यह विवादित ढांचा गिरा दिया गया और वहां पे श्री राम जी का एक टेम्परेरी मंदिर का निर्माण कर दिया गया। पिछले कल यानी कि 5 अगस्त 2020 को ayodhya में राम जन्मभूमि की भूमि मंदिर के निर्माण के लिए bhumi poojan हुआ है। यह पूजन हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के हाथों सम-, संपन्न हुआ। राम मंदिर का निर्माण सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हो रहा है। आइए जानते हैं राम मंदिर विवाद से लेकर bhumi poojan तक का पूरा घटनाक्रम। इसकी शुरुआत हुई थी 1526 में, जब बाबर इब्राहिम लोदी से लड़ने भारत आया था। 1528 में बाबर ने सूबेदार मीर बाकी ने ayodhya में मस्जिद बनवाई। बाबर के सम्मान में ही इसे babari masjid का नाम दिया गया। 330 साल तक फिर इस बारे में दोनों पक्षों की ओर से कोई बातचीत ना हुई, ना ही कोई विवाद हुआ। लेकिन अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरपन में पहली बार राम जन्म मंदिर पर हिंदू और मुसलमानों के बीच इस जमीन को लेकर विवाद शुरू हुआ, जब विवादित परिसर में हवन पूजन करने पर एक एफआईआर हुई। अठारह सौ उनसठ अठारह में अंग्रेजों ने विवाद को ध्यान में रखते हुए पूजा व नमाज के लिए मुसलमानों को अंदर का हिस्सा और हिंदुओं को बाहर का हिस्सा उपयोग में लाने को कहा। अठारह पहली बार जिला अदालत में पहुंचा यह विवादित मामला, जब महंत रघुबीर दास ने फैजाबाद जिला अदालत में याचिका दायर कर विवादित ढांचे के बाहर शमियाना लगाने की अनुमति मांगी। अदालत ने याचिका खारिज कर दी। उन्नीस इस साल सांप्रदायिक दंगे हुए। इन दंगों में मस्जिद के चारों तरफ की दीवार और गुंबदों को नुकसान पहुंचा। ब्रिटिश सरकार ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। उन्नीस उनचास उन्नीस उनचास में मंदिर के अंदर के हिस्से में भगवान राम की मूर्ति रखी गई। मुसलमानों ने इस पर विरोध व्यक्त किया। दोनों पक्षों के लोगों ने अदालत में मुकदमा दायर किया। तनाव को बढ़ता देख सरकार ने इस जगह को विवादित घोषित कर इसके गेट पर ताला लगा दिया। 1950 1950 में गोपाल सिमला विशारद ने फैज़ाबाद जिला अदालत में श्री राम की मूर्ति की पूजा की इजाज़त मांगी। उन्नीस उनसठ उन्नीस उनसठ में दोनों पक्षों यानी कि निर्मोही अखाड़े और उत्तर प्रदेश सुन्नी वक्फ बोर्ड ने विवादित स्थल के हक के लिए मुकदमे दायर किए। उन्नीस उनसठ से लेकर उन्नीस सौ इकसठ तक मुकदमा चलता रहा। उन्नीस सौ इक्यासी उन्नीस सौ इक्यासी में उत्तर प्रदेश सुन्नी वक्फ बोर्ड ने स्थल पर अधिकार के लिए याचिका दायर की। उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ चौरासी को विश्व हिंदू परिषद ने भगवान राम के जन्म स्थल को मुक्त कराने और राम मंदिर बनाने के लिए एक समिति का गठन किया। एक फरवरी 1986 इस दिन जिला न्यायाधीश ने विवादित स्थल को हिंदुओं की पूजा के लिए खोलने का आदेश दिया। मुस्लिम समुदाय ने इसका विरोध में babari masjid एक्शन कमेटी गठित की। 14 अगस्त 1986 इलाहाबाद हाई कोर्ट ने विवादित ढांचे के लिए यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया। उन्नीस सौ उनासी इस दिन विश्व हिंदू परिषद ने विवादित स्थल से सटी जमीन पर राम मंदिर की मुहिम शुरू करी। 25 सितंबर 1990 भाजपा के अध्यक्ष लाल कृष्ण आडवाणी ने गुजरात के सोमनाथ से उत्तर प्रदेश के अयोध्या तक रथ यात्रा निकाली ताकि हिंदुओं को इस महत्वपूर्ण मुद्दे से रूबरू कराया जाए। हजारों लोग अयोध्या में एकत्रित हुए। परिणाम स्वरूप उत्तर प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में दंगे भड़क गए। फलस्वरूप 23 अक्टूबर को आडवाणी की रथ यात्रा रोक दी गई और उन्हें गिरफ्तार कर दिया गया। इसके बाद भाजपा ने तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री वीपी सिंह की सरकार का समर्थन वापस ले लिया। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे हजारों की संख्या में कार सेवकों ने अयोध्या पहुंचकर babari masjid ढा दी और अस्थायी राम मंदिर का निर्माण किया। परिणाम स्वरूप देशव्यापी दंगे फिर से शुरू हो गए। इसमें करीब 2000 लोगों की जानें गई। ये दिन इस विवाद में ऐतिहासिक दिन के तौर पर याद रखा जाता है। 16 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे, इस विवादित दिन के 10 दिन बाद यानी कि 16 दिसंबर को लिब्राहन आयोग का गठन किया गया। आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश एम एस लिब्राहन को आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। लिब्राहन आयोग को 16 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को यानी कि तीन महीने में रिपोर्ट देने को कहा गया था, लेकिन आयोग ने रिपोर्ट देने में सतारह साल लगा दिए। अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में केंद्र के इस अधिग्रहण को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती मिली। चुनौती देने वाला मोहम्मद इस्माइल फारूकी था, मगर कोर्ट ने इस चुनौती को खारिज कर दिया कि केंद्र सिर्फ इस जमीन का संग्राहक है, जब मालिकाना हक का फैसला हो जाएगा तो मालिकों को जमीन लौटा दी जाएगी। उन्नीस सौ चौरानवे उन्नीस सौ चौरानवे को इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ में babari masjid विध्वंस से संबंधित केस चलना शुरू हुआ। 24 अक्टूबर को इसी साल सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक इस्माइल फारूकी मामले में कहा कि मस्जिद इस्लाम से जुड़ी हुई नहीं है। उन्नीस सौ छियानवे उन्नीस सौ छियानवे में राम जन्मभूमि न्यास ने केंद्र सरकार से यह जमीन मांगी, लेकिन मांग ठुकरा दी गई। 2001 2001 में babari masjid विध्वंस की बरसी पर तनाव बढ़ गया। विश्व हिंदू परिषद ने कहा कि मार्च 2002 को अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण करवाया जाएगा। जनवरी 2002 इस दिन प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने अयोध्या विवाद सुलझाने के लिए अयोध्या समिति का गठन किया। फरवरी 2002 फरवरी 2002 को गोधरा कांड हुआ। अयोध्या से लौट रहे हिंदू कार्यकर्ता जिस रेलगाड़ी में यात्रा कर रहे थे उस पर गोधरा में हुए एक हमले में अट्ठावन कार्यकर्ता मारे गए। मार्च 2002 सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अयोध्या में यथास्थिति बरकरार रखी जाएगी, विवादित जमीन पर पूजन की अनुमति नहीं होगी। साथ ही कहा कि अदालत के फैसले का पालन किया जाएगा। अप्रैल 2002 हाई कोर्ट में विवादित स्थल के मालिकाना हक को लेकर सुनवाई शुरू हुई। 2002 में ही जब गैर विवादित जमीन पर कुछ गतिविधियां हुई तो असलम भूरे ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई। 13 मार्च 2003 सुप्रीम कोर्ट ने असलम भूरे मामले में कहा कि अधिकृत स्थल पर किसी भी तरह की धार्मिक गतिविधि की अनुमति नहीं है। साथ ही कहा कि विवादित और गैर विवादित जमीन को अलग करके नहीं देखा जा सकता। जून 2003 इसमें कांची पीठ के शंकराचार्य और जयेंद्र सरस्वती ने मामला सुलझाने के लिए मध्यस्थता का प्रयास किया, लेकिन प्रयास विफल रहा। 2003 में ही हाईकोर्ट के निर्देश पर पुरातत्व विभाग ने विवादित स्थल के नीचे खुदाई की। पुरातत्वविदों ने कहा कि मस्जिद के नीचे मंदिर से मिलते जुलते अवशेष के प्रमाण मिले हैं, हालांकि इसे लेकर भी अलग अलग मत थे। अगस्त 2003 अगस्त 2003 में मंदिर निर्माण के लिए विशेष विधेयक लाने का विहेव का अनुरोध ठुकराया गया। 2004 2004 में आडवाणी ने ayodhya में अस्थायी राम मंदिर में पूजा की और कहा कि मंदिर का निर्माण जरूर किया जाएगा। 2005 जुलाई में राम जन्मभूमि परिसर में आतंकी हमले हुए, जिसमें पांचों आतंकवादियों समेत छह लोग मारे गए। 20 अप्रैल 2006 सरकार ने लिब्राहन आयोग पर आरोप लगाया कि babari masjid को ढाया जाना सुनियोजित षड्यंत्र का हिस्सा था। इसमें कई पार्टियों की मिलीभगत थी। जुलाई 2006 सरकार ने ayodhya में विवादित स्थल पर बने अस्थायी राम मंदिर की सुरक्षा के लिए बुलेट प्रूफ कांच का घेरा बनाए जाने का प्रस्ताव दिया। इस प्रस्ताव को मुस्लिम समुदाय ने ने विरोध किया और कहा कि यह अदालत के उस फैसले के खिलाफ है जिसमें यथास्थिति बनाए रखने के लिए निर्देश दिए गए थे। 30 जून 2009 इस दिन लिब्राहन आयोग ने चार भागों में 700 पन्नों की रिपोर्ट प्रधानमंत्री श्री डॉक्टर मनमोहन सिंह और गृह मंत्री पी चिदम्बरम को सौंपी। जांच आयोग का कार्यकाल 48 बार बढ़ाया गया। आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त कर रही हूँ। मैंने इस वीडियो को दो पार्ट्स में बनाया है। अगले पार्ट्स में मैं आपको जानकारी दूंगी कि इस रिपोर्ट का क्या कंक्लूजन निकला और कौन-कौन सी घटनाएं हुई और कैसे ये विवादित भूमि से राम मंदिर भूमि बन गई। इसकी विस्तार में जानकारी मैं अपने अगले वीडियो में दूंगी। अगर आज की वीडियो से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर अब आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। और साथ ही जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी नई वीडियो की अपडेट लगातार मिलती रहे। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you.